आप का स्वागत है चैनल मीशन मार्केटिंग में और मैं आपका होस्ट नरेश आज हम चरचा करने वाले हैं पैस्ट कंडोल इंडेस्टि में किये जाने वले ब्रांड प्रमोशनल की कि परचार जो है वो कब करना चाहिए क्यों करना चाहिए और कैसे करना चाहिए यह बहुत होने बहुत जरूरी है चाहे वो कोई भी बिजनस क्यों नहों लेकिन इस पेसली जो है पैस कंटोल एक ऐसा बिजनस है कि यदि आपके पास कस्टूमर बेस नहीं है तो आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं क्योंकि आपको देनी है सर्विस इस और सर्विस के लिए चाहिए आपक ग्रहक और ग्रहक आपको मिलते हैं जब वो आपके बारे में कोई चीज जानते हैं वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप से अनुरोद करूँगा कि जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो चैनल को रेड बटन दबा करके सब्सक्राइब कर ले और साथ में बने घंटे के न मार्केटिंग का है तो वो आप तक सही समय पर पहुंचती रहे हैं अब शुरू करते हैं कि हमें जो है जो भी प्रमोशन एक्टिवीटी करनी है वो दो तरीके से एक्टिवीटी होती है एक डिजिटली और एक फिजीकली तो आज हम जो चर्चा करेंगे वो फिजीकल करते भी आ रहे हैं बहुत पहले से कि पंपलेट बना करके जो है डिस्टिवीट करते हैं कहीं कैनोपी लगाते के डिस्टिवीशन करते हैं या फिर जो है किसी न्यूज पेपर में इस्तिहार देते हैं बोर्ड बैनर इस तरीके की एक्टिवीटी करके जो है आप अपना प किया क्या उसकी टाइमिंग पर्फेक्ट थी क्या वो सही समय था हम लोग क्या करते हैं कि सर्दियों में जब हमारे पास कोई काम नहीं होता है तो उस समय हम जो है हैंड स्पिल बगेरा बना करके डिस्टिब्यूट करते पर्मोशनल एक्टिविटी करते हैं बहुत अच्छी बात है करनी चाहिए लेकिन जब किसी व्यक्ति को जरूरत नहीं है उस चीज की उस समय पे आपने जो है पर्मोशन किया हो सकता है कि जब उसको जरूरत पड़े उसके हाथ में या उसके दो दिन पहले कोई चीज देखी हो तो वो उसको ज्यादा रिमाइंड रहती है और व के लिए थी परचार हुआ भी उस आदमी ने आपका परचार देखा भी लेकिन कितने परसेंट रिजल्ट उमीद आप करते हैं कि छे माईने बाद जब उसको जरूरत पड़ेगी उस समय भी आप उसको याद रहेंगे इसका समाधान ये है कि एक तो आप जो भी प्रमोशन की प्रकिरियाएं हैं उनको कंटिनिवसली फोलो करें जैसे यूट्यूब पे हम लोग वीडियो बनाते हैं और वीडियो की एक जो है सर्टेन फ्रिक्वेंसी में यदि हम उसको नहीं अपलोड करते हैं तो हमारे दरसक चैनल को छोड़ करके दूसरी जगा चले जाते हैं यानि कि चैनल प्रोपर तरीके से ग्रो नहीं करता है अगर आप डेली कोई वीडियो बना रहे हैं तो उसको डेली डालिए आप हमारे चैनल का एक्जामपल ले लेजिए कि हम जब वीडियो डालते हैं या तो कंटिनिव जो है वह दस बीस वीडियो डेली के इसाब से आती है या फिर जो है वह कभी-कभी महिने में एक दो आती है और कई बार ऐसा हो जाता है कि छे-चे महिने तक कोई वीडियो आती नहीं है तो उसमें क्या होता है कि जो लोग चैनल पर जूड़े हुए उनको इरिटिशन होती हाला कि ये वीडियो जो है इस तरीके से जो अपलोड की गई है वो एक मार्केटिंग स्टेटेजी के तहत की गई है बाद में डिसकस करेंगे कि वो क्या एक्सपेरिमेंट हम लोगों ने किया फिलाल बात यह है कि आपको कैसे करना है तो आपको जो है यदि आप न्यूज पेपर वगेरा में देते हैं तो आप उसका एक शेडूल बनाईए पूरे साल का कि हम साल में इतना पैसा न्यूज पेपर इस्तिहार पे इन्वेस्ट करने वाले और उसको जो है एक निशित डेज के हिसाब से फिक्स कर लीजे कि इतने दिन के बाद आपका जो है रेगुल के डिस्टिब्यूशन को भी आप एक प्रोपर वे में मैनेज करें कि हमने जो है संडे के दिन करना है वीक में एक दिन करना है डेली करना है जैसा आपकी बजट है जैसी आपकी कैपिसीटी है उस हिसाब से करें दूसरा आप जो हैं जिसके हां सर्विस करने जाते उसको Tand Bill की अब आवुशकता नहीं क्योंकि वो आपसे मिल चुका है आपसे काम कर कुर आपका काम यहां बताएगा कि आप अगली सर्सविस के लिए हैं के नहीं हैं. लेकिन हाँ यह जरूर कर सकते हैं कि जहाँ आप गए हैं जहाँ अपने सर्विस की हैं उसके आथ इस पास में 10- के दरवाजे पे जो है आप अपना हैंड फिल छोड़ सकते हैं यह भी एक एफेक्टिव तरीका है दूसरा आप जो इन सोसाइटीज में काम करते हैं जो आपकी नियरवाई की सोसाइटीज है वहां आप डेमोस्टेशन जो है वो एक फ्रिक्वेंसी में अरेंज कीजिए उन लोगों को दिखना चाहिए कि हाँ यह लोग यहां आते काम करते प्रोपर यूनिफरम वगारा जो भी आपका प्रोपेगेंडा है उसको ले करके वहां आप काम कीजिए और जो काम आपने किया है उस काम को आप नियूज पेपर के पब्लिस भी करवाई है जो भी लोकल में वहां चीजे हो रही है उनके फोटोग्रैप्स लीजिए उसको जो है डिजिटल मीडिया पर आप अपलोड कीजिए डिजिटल मीडिया का हम अलग से एक वीडियो तैयार करेंगे कि कौन-कौन से प्लैटफॉरम और किस-किस तरीक करके प्रिंट कराएं और उसमें नहीं करा रहे हैं तो कम से कम एटलिस्ट जो घरों में न्यूजपेपर जाते हैं उसमें आप अपना लीफ लेट जो है वो जरूर रखवा करके एक सडन फ्रिक्वेंसी पे भेजें जरूरी नहीं है कि आपने हजार हैंड विल जो हैं वो स्कता हैक विलेंगी कई बार हो सकता है कि ये बहुत दिन से पैपर इस तरीके का रहा है तो इस चांस देना चाहिए तो यह आप कर सकते हैं, दूसरा कुछ लोकल की जो है वो पत्रिकाएं छपती है, बिजनस परमोशन रिलेटिर, उसमें जो है सबके एड ही होते हैं, लगभग जो है विजिटिंग साइज के जो है, विजिटिंग कार्ड साइज के जो है, वो उसमें एड छपते हैं, 500-700 रु निकलती है, तो उन ऐसी पत्रिकाओं को जरूर आप जो है टार्गेट करें, आप देखें कि आपके लोकल एरिया में कौन-कौन सी पत्रिकाएं सक्रियें हैं इस तरीके से जो परमोशन करती हैं, इस तरीके की पत्रिकाओं का भी आप सहारा ले सकते हैं, और साथ में जो है आपको regularly जो है लोगों से meeting करते रहना है societies हैं बैंक अठोल हैं इन सब में जो है restaurant हैं आप जाएं जाकर कर मीटिंग करें मिलें उन लोगों से और अपने बारे में बताएं अब meeting हैं आपको करने किस समय हैं और किस समय आपको केवल promotion करना है तो उसका सबसे सही समय जो है वो अभी चल रहा है जब ये वीडियो बन रही है अब फरवरी का आज आखरी दिन है और मार्च में जो है वो ठीक ठाक गर्मी होनी स्टार्ट हो जाती है और यहीं से जो है वो पैस कंट्रोल का सीजन ओपन एक तरीके से आप मान लेजिए कि उनको एजनसिया बदल नहीं है वो बदल लेते हैं तो आप फरवरी से ही स्टार्ट करें लोगों से मीटिंग करना उनको आप रेगूलर जो है हर पंदा दिन में दस दिन में बीस दिन में जो है मुलाकात करने की कोशिस करें फॉन पे बात करें और अपना प्रजेंटेशन उनको जरूर भेजें अपना कोट भेजें हो सकता है कि आपने जो है सो कोट भेजे हों तो उसमें से दस कोटेशन आपकी एकसेप्ट हो जाएं दो चार कोंट्रेक्ट जो आपके पास पहले नहीं चल रहते हैं वो नए आजाएं और बाकी के जो आपके चल रहते हैं वो करते हैं जब आपका सीजन ओफ हो जाता सर्दियों में जो सबसे कम काम होता है उस समय भी वो रेगुलर आपको इंकम देते रहते हैं तो आपके सर्वाइवल के चांसे बढ़ जाते हैं और एक सजन ने जो है कमेंट करके पूछा था हमसे राकेशी ने कि सर कौन सा महीना जो ह है वह सबसे ज़्यादा पैस्ट कंट्रोल होता है ऐसा कुन सा बहीना आता है तो मैं आपको बता दू गर्मी के जितने भी महीने होते हैं वह भारत में बहुत अच्छे माने जाते हैं यहां के वातावन के हिसाब से जो है इंसेक्ट कंट्रोल के लिए सर्विस के डिमांड बनी रहती है और जिन कंट्रियों में रेगूलर जो है गर्मी रहती है दुबई जैसी कंट्रियां है और बहुत सारे जो है मरुस्तलिये छेतर हैं वहां गर्मी अधिक होती है तो वहां पूरे साल भर इसका सीजन ही रहता है यह तो सर्दी होने की वज़ा से थोड़ा सा कर देंगे तो यह सर्दी में जो ओफ सीजन वाला समश्चाएं हैं वो खतम हो सकती हैं अगर सारी कंपनिया मिल करके एक अभियान चलाएं इस अवेरनेस को जो है लोगों तक पहुंचाएं और थोड़ा जो है ओफर वगेरा आप दें सर्दियों में उन लोगों को कि जो है ज सकते हैं मुझे लगता है कि जानकारी आपको पसंद आई होगी यदि पसंद आई है तो इसको आप चैनल को लाइक शेयर और कमेंट कर दीजिए और साथ में हमें ये भी बताईए कि क्या आपको डिजीटल परमोशन की वीडियो चाहिए तो हमें नीचे कमेंट कर दीजिए हम बहुत जल्द जो है एक नई वीडियो डिजीटल परमोशन के ओपर डिटेल में ले करके आएंगे कि कब कहां कैसे किस प्लेटफॉर्म का इस्तमाल करके आप बहतर रिजल्ट गेन कर सकते हैं तो बने रही ये चैनल पर और मिलते हैं फिर किसी अन्य वीडियो में लादग इनल्द बहां वे लिए पर दो रिए बहां पर रिर किसी अन्य वाद है बाद आपकी वीडिस घए वी का बो पर वेऊन ही बदतो